हेलो प्रेंट्स आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल एजुकेशन डिटक्टर में तो आप सभी लोग कैसे हैं आशा काता हूँ आप जहां भी होंगे सुरक्षित होंगे तो आज की वीडियो बहुत ही इंपोटेंट होने बाले हैं अगर आप सरकारी नौकरी की तयारी कर रहे हैं तो आप हमारे वीडियो को अंतक अवस्य देखें अगर आपको जिस कोशन का आंसर पहले से पता है तो उस कोशन का आंसर कमेंट में जरूर बताएं तो वीडियो को शुरू करते हैं प्रेशन नंबर वन जापान पर परमाडू बंप का गिराय गया था उननीसो साट इसवी में, उननीसो पैतालिस इसवी में, उननीसो चालिस इसवी में, उननीसो पैतीस इसवी में आपका सही आंसर होगा ओप्षन बी, उननीसो पैतालिस इसवी में अगला प्रस्ण नमबर दो है गांधी फिल्में गांधी की भूमे का किष्णे निवाई सर्वदमन दी बनारजी ने, अमिताव वच्चन ने, अक्से कुमार ने या बेन किंग्सले ने आपका सई आंसर होगा ओप्शन डी बेन किंग्सले ने अगला प्रस्ण नमबर तीन है, सिख्षक दिवस कम मनाया जाता है 14 सितंबर को, 21 सितंबर को, 5 सितंबर को, 10 दिसंबर को फ्रेंड्स आपका सई आंसर होगा ओप्शन C, 5 सितंबर को अगला कोशन फ्रेंड्स आपका है फोर, भांखडा नागल बांध किस नदी पर है सतलज नदी पर, ब्रह्म पुत्र नदी पर, गंगा नदी पर, नर्मदा नदी पर तो फ्रेंड्स आपका सई आंसर हो जाएगा, ओप्शन A, सतलज नदी पर, बांखडा नागल बांध सतलज नदी पर है फ्रेंड्स अगला कोशन 5 है, संयुक्त राष्ट संग युवनों की सुरक्षा परशद में कितने इस्थाई सदस्य हैं, 6, 4, 5, 7 तो फ्रेंड्स आप इस कोशन का आंसर कमेंट में दीजिए अगला कोशन नबर 6 है, संबिधान के प्रारूप समित के चेर्मेन कौन थे? लाल बहादु सास्त्री, डॉक्टर भीमराव अंबेटकर, जबाहर लाल नहरू, बल्लव भाई पतेल तो फ्रेंड्स आपका सही आंसर होगा, ओप्शन B, डॉक्टर भीमराव अंबेटकर फ्रेंड्स अगर आपको जिस कोशन का आंसर पहले सही पता है, तो उस कोशन का आंसर कमेंट में अवस्राइट करें अगला कोशन सेवन है, डिस्कवरी ओफ इंडिया नामक पुष्टक, किसने लिखी थी? डॉक्टर रादक किश्लन ने, भगत सिंग ने, जबाहर लाल नहरू ने, यान रविंद्रनाथ टैगोर ने तो फ्रेंट्स आपका सही आंसर होगा, जबाहर लाल नहरू जबाहर लाल नहरू ने, डिस्कवरी ओफ इंडिया नामक पुष्टक लिखी थी अगला कोशिन नमबर आठ है, गृत्व कशड की खोज किश्ने की थी? अलवर आइश्टीन ने, आरेवट ने, कौपर निकस ने, या निउटन ने? तो फ्रेंट्स आपका सही आंसर होगा, ओफ्षन डी, निउटन गृत्व कशड की खोज निउटन ने की थी? फ्रेंट्स अगला कोशिन नमबर नौ है, भारत के किस राज्ज में सरवादिक चावल उत्पादन होता है? मध्यपरदेश में, पहस्चे मंगाल में, गुजरात में या उत्रपरदेश में? तो फ्रेंट्स सही आंशर होगा, ओफ्षन नमबर वी, पस्चे मंगाल में, भारत के पस्चे मंगाल में सबसे ज़्यादा चावल उत्पादन होता है? अगला प्रसिन नमबर देश है, बांगला देश की मुद्रा क्या है? रुपया, डॉलर, टका या थिम्पू? फ्रेंट्स तो आपका सही आंशर होगा, ओफ्षन सी टका तो फ्रेंट्स, हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगिये, तो हमारी वीडियो को लाइक करना अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राब कर लीजिए और पास में बना बैल ले करना उसको प्रेस कर लीजिए और इस वीडियो को अपने प्रैट्स तक जितना हो सके उतना सेर करें थैक्स पॉर वाचिंग इस वीडियो